नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, navratri का नाम सुनते ही माता रानी के भक्तों का मन प्रसन्नता से भर जाता है। माता रानी के दर्शन के लिए सभी आतुर हो जाते हैं। navratri का पर्व इतना अद्भुत होता है कि इन नौ दिनों में सभी मनुष्य माता रानी की भक्ति में डूब जाते हैं। दोस्तों, आश्विन मास की अमावस्या को पितृपक्ष की समाप्ति होती है और आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से navratri का आरंभ हो जाता है। इस वर्ष शारदीय navratri का आरंभ 26 सितंबर से हो रहा है। यह पर्व 4 अक्टूबर तक रहेगा। navratri के इन नौ दिनों में माता रानी के अलग अलग रूपों की पूजा आराधना की जाती है। navratri में माता रानी को प्रसन्न करने के लिए तरह तरह के उपाय किए जाते हैं। कुछ लोग माता रानी के लिए व्रत एवं उपवास रखते हैं, दान धर्म करते हैं, वहीं कुछ लोग माता रानी के लिए यज्ञ तथा हवन करते हैं। कुछ लोग अपने पैर के वाहनों का त्याग करते हैं, अर्थात अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए जूते, चप्पल आदि का नौ दिनों तक त्याग करते हैं। ऐसे कई प्रकार के कार्य होते हैं जिन्हें करके हम माता रानी के प्रति अपनी श्रद्धा प्रकट कर सकते हैं। माता रानी अपने भक्तों से अत्याधिक प्रेम करती है, वह उन्हें कभी दुख में नहीं देख सकती। जो भी सच्चे मन से माँ को पुकारता है, माँ उसे कभी अनसुना नहीं करती है। navratri का पर्व शक्ति का पर्व होता है। इन नौ दिनों के दौरान आप व्रत का पालन करके maa durga से जो कुछ भी मांगते हैं, माता रानी वह सब कुछ आपको प्रदान करती है। माता के द्वार पर आने वाला कोई भी याचक खाली हाथ नहीं जाता है, बस मन में केवल माता रानी के प्रति श्रद्धा होनी चाहिए। किंतु दोस्तों, शास्त्रों में ऐसे भी कार्यों के बारे में बताया गया है जो maa durga को अप्रिय होते हैं। इन कार्यों को करने वाले व्यक्ति पर maa durga क्रोधित हो जाती है। माता के क्रोध के सामने खड़े होने की क्षमता देवताओं के पास नहीं है, तो साधारण मनुष्य की बात ही क्या। मनुष्य की पूजा अर्चना से माता जितनी जल्दी प्रसन्न होती है, उतनी ही जल्दी माता रुष्ट हो जाती है जब कोई मनुष्य navratri में ऐसे अनिष्ट कार्य करता है। आज हम आपको ऐसे ही सात कार्यों के बारे में बताने जा रहे हैं जो navratri के इन नौ दिनों में किसी भी मनुष्य को भूल से भी नहीं करने चाहिए। तो चलिए जान लेते हैं वह कौन से कार्य है जिन्हें navratri में करना अशुभ माना गया है। सबसे पहला कार्य है स्त्रियों का अपमान। दोस्तों, आप सभी से विनती है कि आप navratri में किसी भी स्त्री का अपमान ना करें। हिंदू धर्म में स्त्रियों को माता रानी का रूप ही माना जाता है। स्त्रियां माता रानी का ही अंश होती है। माता रानी स्त्रियों का सम्मान करने वाले मनुष्य पर सदैव ही अपनी कृपा बरसाती है। स्त्रियां स्वयं की खुशियों का त्याग करके आपके घर को स्वर्ग बनाती है। स्त्री स्वयं उपवास करके अपने पति की लंबी आयु की कामना करती है।
जीवन भर अपने परिवार के लिए बिना थके कार्य करती है। ऐसी पतिव्रता स्त्री का अपमान करना महापाप होता है। जो मनुष्य navratri में किसी भी स्त्री का अपमान करता है, स्त्रियों की तरफ गलत भावना से देखता है, उसे माँ दुर्गा अवश्य ही दंड देती है। दूसरी बात है, द्वार आए याचक का अपमान ना करे। दोस्तों, यदि navratri में आपके द्वार पर कोई कन्या, वृद्ध स्त्री अथवा कोई दुखी माँ भोजन की इच्छा से भिक्षा मांगती है तो उसका भूल से भी अपमान ना करे अथवा उन्हें खाली हाथ घर से जाने ना दे। यदि आपके घर में कोई दासी है तो उसका भी अपमान ना करे। Navratri में उन्हें कुछ न कुछ भेंट अवश्य दे। इससे माँ दुर्गा अत्यंत प्रसन्न होती है और आपकी हर मनोकामना को पूर्ण करती है। तीसरी बात है, navratri के इन नौ दिनों में किसी भी प्रकार का अनिष्ट कार्य ना करे, जैसे झूठ बोलना, पैसे की चोरी अथवा धोखेबाजी करना, निष्पाप पशुओं को सताना, किसी गरीब को नीचा दिखाना आदि कार्य भूल से भी ना करे। माता रानी को ऐसे कार्य करने वाले लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं होते। ऐसे कार्य राक्षसी प्रवृत्ति के होते हैं, जिससे माँ अत्यंत क्रोधित हो जाती है। चौथी बात है तामसिक आहार का सेवन। दोस्तों, navratri में इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि आप भूल से भी तामसिक आहार का सेवन ना करें, जैसे मांस, मदिरा आदि। साथ ही लहसुन, प्याज आदि भी तामसिक चीजें ही है, इन्हें भी ग्रहण करना उचित नहीं। किंतु आप मांस का सेवन कतई ना करें, नहीं तो maa durga आप पर क्रोधित हो जाएंगी। Navratri में केवल सात्विक आहार को ही ग्रहण करें। पांचवी बात है शारीरिक संबंध। माता रानी की कृपा पाने के लिए navratri के नौ दिन भूल से भी शारीरिक संबंध ना बनाएं। जो भी मनुष्य व्रत का पालन करता है उसे तो भूल से भी शारीरिक संबंध नहीं बनाना चाहिए। जो व्यक्ति navratri के नौ दिन ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करता है, माँ उसकी हर इच्छा को पूर्ण करती है। छठी बात है, घर को खाली ना छोड़े। Navratri का कलश यदि आपने अपने घर में स्थापित किया हुआ है तो आप अपने घर को कभी खाली ना छोड़े। घर में किसी को अवश्य ही रुकना चाहिए। Navratri में माँ आपके घर में किसी भी क्षण प्रवेश कर सकती है। ऐसे में घर बंद हो, घर में कोई भी उपस्थित ना हो तो माँ की कृपा आपको प्राप्त नहीं होगी। अगर घर में कोई भी ना हो तो बिल्ली आदि प्राणी कलश को गिरा सकते हैं, जिसे बहुत ही बड़ा अपशकुन माना जाता है। इसीलिए घर को कभी खाली नहीं छोड़ना चाहिए। साथ ही विष्णु पुराण के अनुसार navratri में दिन में सोना वर्जित माना गया है। सातवीं बात है बाल, नाखून आदि काटना।
Navratri में बाल तथा नाखून आदि काटने की मनाही की गई है। साथ ही Navratri के नौ दिन चमड़े की वस्तुओं का प्रयोग करना भी वर्जित बताया गया है, क्योंकि ये चीजें पशुओं को मारकर बनाई जाती है। navratri ka vrat धारण करने वाले व्यक्ति को इन नियमों का कठोरता से पालन करना चाहिए। तो दोस्तों, आप भी Navratri के नौ दिन ये कार्य भूल से भी ना करें। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट में जय maa durga अवश्य लिखे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।